Hello everyone, welcome back to the channel. तो हम jee mains 2023 April attempt के लिए revision कर रहे हैं और आज हम डिफरेंशियल इक्वेशंस के थ्योरी और उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो डिफरेंशियल इक्वेशंस अगर अपन स्टार्ट करें तो सबसे पहले अपन ऑर्डर एंड डिग्री ये वाला चीज़ अपन को क्लियर होना चाहिए। तो इसके अंदर हमें कोई अगर इक्वेशन दे रखी है तो उस इक्वेशन से हमको ऑर्डर और डिग्री निकालना आना चाहिए। कई बार आपको डिफरेंशियल इक्वेशन खुद से बनानी पड़ती है। तो सिंपल सा फंडा इसके अंदर ये कि जितने अनवांटेड वेरिएबल्स हैं उनको एलिमिनेट करने के लिए अपन को यहाँ पर उनको क्या करना पड़ेगा, डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे मान लो आपके पास है x square plus y square equal to a square, तो ये ए अनवांटेड पैरामीटर है तो इसको डिफरेंशिएट कर दो तो two x plus two y d y by d x ये जीरो आ जाएगा, तो ये एलिमिनेट हो गया। तो ये एक डिफरेंशियल इक्वेशन बन गई। अब जितनी बार डिफरेंशिएशन करेंगे उसको अपन ऑर्डर बोलते हैं। जैसे dy by D x एक डिफरेंशिएशन हो रहा है तो इसका ऑर्डर वन होगा और इसकी जो पावर होती है इसको अपन बोलते हैं डिग्री, तो डिग्री भी वन रहेगी। ठीक है, जैसे मान लो आपके पास है d two y by d x square whole power three plus d y by d x whole power four equal to मान लो साइन एक्स आ गया। तो सबसे ज़्यादा बार डिफरेंशिएशन इसका हुआ है, कितनी बार, दो बार, तो ऑर्डर अपना रहेगा टू, और जो इसकी पावर है इसी को डिग्री बोलेंगे, है ना, ये फोर नहीं लेंगे, डिग्री क्या लेंगे, इसी की हाईएस्ट पावर को, तो डिग्री अपने पास थ्री आ जाएगी। ठीक है, इसके अंदर बस एक बात का ध्यान रखना आप सभी की जो डिफरेंशियल कोफिशिएंट्स है d y by d x, d two y by d x square, ये सब पॉलिनोमियल फॉर्म में होने चाहिए। अगर इनको पॉलिनोमियल फॉर्म में नहीं लिख सकते तो उस केस के अंदर आपका जो ऑर्डर है वो ऑर्डर जो है वो गड़बड़ हो जाएगा, है ना, और मतलब डिग्री और ऑर्डर दोनों चीज़ें अपन उस केस के अंदर अपन नहीं बता पाएंगे। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर अपन इस केस के अंदर देखें तो जैसे मान लो sine d y by d x है और ये मान लो ई के बराबर है, है ना, या आप कुछ एक्स ले लेते हैं, तो ये d y by d x polynomial नहीं है पर आप इसको बना सकते हो। तो आप d y by d x को यहाँ पर लिख सकते हो साइन इनवर्स एक्स, तो अब ये डिफरेंशियल बन गया। अब इसका ऑर्डर भी वन है, डिग्री भी वन है। पर मान लो आपके पास होता sine of d y by d x बराबर d two y by d x square, तो अब इसके केस के अंदर अगर आप इस वाले d y by d x को साइन से फ्री भी कर दोगे तो दूसरा वाला जो डिफरेंशिएशन है ये साइन इनवर्स में फंस जाएगा, ये पॉलिनोमियल नहीं रहेगा। एक्स वाई ये सब रह सकते हैं, साइन कॉस टेन लॉग इन सब के अंदर, dy by D x और उसके सारे डेरिवेटिव्स ये इन सब फंक्शन से फ्री होने चाहिए। तो अब ये डिफरेंशियल इक्वेशन की डिग्री नहीं होगी, हाँ ऑर्डर टू लिख सकते हैं, डिग्री इसके केस में नॉट डिफाइंड हो जाएगी। कुछ केसेस के अंदर आपको डिफरेंशियल इक्वेशन निकालनी पड़ेगी और आपको इक्वेशन भी नहीं दी जाएगी। जैसे मान लो आपको दे दिया कि find the differential equation of a straight line, तो स्ट्रेट लाइन आपको पता है क्या होती है, y बराबर एम एक्स प्लस सी। तो अब ये m और c आपको खुद से एलिमिनेट करना पड़ेगा, दो वेरिएबल है, दो बार डिफरेंशिएट कर सकते हो। पहली बार डिफरेंशिएट किया, फिर एक बार और डिफरेंशिएट कर दिया, तो ये डिफरेंशियल इक्वेशन अपने पास आ गई। ये एक सिंपल एग्जांपल है, कॉम्प्लिकेटेड एग्जांपल भी हो सकते हैं, जैसे equation of a circle passing through origin, origin से पास होने वाला सर्कल। तो सर्कल की जनरल इक्वेशन जो ओरिजिन से जाती है उसके अंदर आ, वैसे तो सी भी आता है पर ओरिजिन से जा रहा है तो प्लस सी नहीं आएगा। अब जी और एफ एलिमिनेट करने तो अपन दो बार डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो जैसे आपने पहली बार डिफरेंशिएट किया यहाँ पर, तो इसके केस के अंदर आपके पास कुछ इस तरह से इक्वेशन आ जाएगी, है ना। और अब आप एक बार और डिफरेंशिएट कर सकते हो यहाँ पे, तो टू आएगा, फिर आप यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगा सकते हो, तो आपके पास इस सिचुएशन के अंदर dy by D x का होल स्क्वायर आ जाएगा, फिर two y d two y by d x square आ जाएगा, है ना। इसी तरह फिर g का डिफरेंशिएशन ज़ीरो हो जाएगा और f के साथ ऐसे डिफरेंशिएशन आ जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, इन इक्वेशन से f और g को एलिमिनेट करना पड़ेगा कि जैसे यहाँ से आपने f निकाला, है ना, उसको इसमें पुट कर दिया, फिर g निकाला, फिर f और g आ जाएंगे, उसको यहाँ पुट कर देंगे। कई बार अपन ट्रांसपोज कर लेते हैं, कंपेयर कर लेते हैं, तो ये तरीके आसान हो जाते हैं, बट ये एक रफ आइडिया है, है ना, एग्जैक्ट पूरा चैप्टर नहीं देख रहे, revision देख रहे हैं। तो अब पॉइंट ये है कि डिफरेंशियल इक्वेशन आ गई तो सॉल्व कैसे करेंगे। तो सबसे पहला मेथड जो होता है वो होता है वेरिएबल सेपरेशन। वेरिएबल सेपरेशन को आप इस तरह से समझ सकते हो कि x वाली चीज़ें एक तरफ, y वाली चीज़ें एक तरफ। तो जब आप वेरिएबल सेपरेशन कर लेते हैं तो एफ एक्स डी एक्स का इंटीग्रेशन एक तरफ बन जाता है और जी वाई डी वाई का इंटीग्रेशन एक तरफ बन जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपके पास इस सिनेरियो के अंदर दे रखा है y square plus two d y by d x minus ten x equal to zero, इसको सॉल्व करो। तो आप अगर आप इसको ट्रांसपोज करके यहाँ पर रीअरेंज कर दोगे तो रीअरेंजमेंट करने के बाद x और y के फंक्शन सेपरेट हो जाएंगे और अब आप इनको इंडिविजुअली इंटीग्रेट कर सकते हो। इंटीग्रेट करो तब एक बात का आपको डिफरेंशियल इक्वेशन के अंदर थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा इस सिचुएशन के अंदर, वो इसका ध्यान रखना पड़ेगा कि आपके पास यहाँ पर एक कांस्टेंट भी आता है प्लस सी, और इसके लिए क्वेश्चन में कुछ वैल्यू होती है कि जैसे फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो रखने पर वन आ रही है, तो आप यहाँ x की जगह ज़ीरो रखोगे तो y वन आएगा, तो पहले आपको c निकालना पड़ेगा, है ना। ये इंपॉर्टेंट है, स्पेशली वर्ड प्रॉब्लम्स के अंदर ये काफ़ी सारी बार काम आता है। नेक्स्ट जो हमारे पास प्रोसीजर होता है इसको अपन बोलते हैं homogeneousdifferentialequation. होमोजेनस के अंदर डिग्री सेम होती है, तो आपके पास यहाँ पर dy by D x होता है, और ऊपर कोई फंक्शन है x और y में और नीचे भी कोई फंक्शन है x और y में, डिग्री सेम है, तो अपन y बराबर we x रख देते हैं। तो जैसे मान लो आपके पास है dy by D x, ऊपर मान लो x square minus y square है और नीचे टू एक्स वाई है, तो ऊपर भी डिग्री टू है नीचे भी डिग्री टू है, तो अपन y को अगर we x रख दें और डिफ्रेंशिएट कर दें तो dy by D x अपने पास यहाँ से आ जाएगा v plus x d v by d x, ये आपकी लेफ्ट हैंड साइड हो जाएगी। अब यहाँ पर आप y की जगह इधर we x रख दोगे ऊपर और नीचे तो एक्स स्क्वायर कॉमन होकर कट हो जाएगा और ये इस फॉर्म में आ जाएगा। अब आप यहाँ पर भी एलसीएम लेकर वेरिएबल सेपरेट कर सकते हो, तो y बराबर we x है। कभी-कभी कुछ केसेस के अंदर y बराबर, मतलब यहाँ पर एक्चुअली y by x को v लिया जा रहा है, है ना। कई बार इस तरह से डायरेक्ट फॉर्म के अंदर ऐसे ही दे देते हैं कि जैसे sine of y by x है ना, प्लस के अंदर y by x का square tan y by x बराबर d y by d x, इस टाइप से भी चीज़ें हो जाती है। तो यहाँ पर भी हिंट मिल जाता है y बराबर we x. Direct ऐसा नहीं भी हो सकता है, हो सकता है आपको डिफरेंशियल इक्वेशन को दोनों साइड किसी से डिवाइड मल्टीप्लाई करना पड़ जाए इस फॉर्म में लाने के लिए। कई बार क्वेश्चन टफ करने के लिए y by x की जगह y अपॉन एक्स स्क्वायर को v या y स्क्वायर अपॉन x को v या x बाई y को v, ये लेना पड़ सकता है, पर ये प्रेजेंस ऑफ माइंड है, क्वेश्चन और उसकी लैंग्वेज पर डिपेंड करेगा। कई बार क्वेश्चन डायरेक्टली होमोजीनियस नहीं होते, उसको अपन बोलते हैं रिड्यूसिबल टू होमोजेनस। तो ये हमारे पास आ जाता है रिड्यूसिबल टू होमोजेनस। तो reducible to homogeneous specially linear degree के अंदर होता है। जैसे मान लो dy by D x आपके पास दे रखा है four x plus two y plus seven और नीचे x minus three y plus one दे रखा है। तो अब यहाँ पर अगर ये सेवन और वन नहीं होता तब तो डायरेक्टली डिग्री ऊपर नीचे वन हो जाती है और अपन y को क्या रख देते, we x रख देते। पर यहाँ ये सेवन और वन गड़बड़ कर रहे हैं, तो यहाँ अपन क्या करते हैं, स्मॉल एक्स को लिख लेते हैं कैपिटल एक्स प्लस एच और स्मॉल वाई को ले लेते हैं कैपिटल वाई प्लस के। ये एच और के इस तरह से चुने जाते हैं कि ये सेवन और वन एलिमिनेट हो जाए। तो dx और d of capital X, dy और d of capital Y same है, तो राइट हैंड साइड में ये कैपिटल बन जाता है लेफ्ट, लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में अगर आप पुट करोगे तो four x plus four h है ना, सब्सटीट्यूट कर रहे हैं अपन, जो अभी अपन ने देखा ना, तो ये इस तरह से अपने पास यहाँ पर इसके केस के अंदर ये सब्सटीट्यूशन आ जाएगा जो अपन यहाँ पर ले रहे हैं। तो ये तरीका याद रखना। अब ये काम कैसे आता है, जैसे कांस्टेंट देखो four h plus two k plus seven, तो इसको अपन यहाँ पर अब क्या कर देंगे जीरो, ताकि ये चीज़ हट जाएगी। इसी तरह h minus three k plus one, इसको भी अपन यहाँ पर क्या कर देते हैं इसके केस में जीरो। तो यहाँ से आप h और k जो है ये वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो। एक बार जब ये रिमूव हो गया तो अब ये लीनियर इक्वेशन मतलब होमोजीनियस lineardifferentialequation हो गई। तो आप यहाँ वापस जैसे अपन ने y बराबर we x रखा था, कैपिटल I को we x रख सकते हैं। सॉल्व करेंगे बेटा तो answer capital Y capital X के टर्म्स में आएगा। लास्ट में वापस जाकर आप कैपिटल X को किससे रिप्लेस कर दोगे, x माइनस एच से, और कैपिटल Y को y माइनस के से, और h और k आप यहाँ पर इस लीनियर इक्वेशन से निकालोगे। तो ये रिड्यूसेबल टू होमोजीनियस हमारे पास यहाँ पर क्लासिक केस है, है ना। अच्छा, इसके अंदर एक बहुत छुपा हुआ स्पेशल केस है, ये बोनस टिप मैं आपको बता रहा हूँ, तो ये एग्जाम में आ सकती है, इस पर थोड़ा सा ध्यान देना। कुछ केसेस ऐसे होते हैं जो हमें लगता है कि यार ये रिड्यूसेबल टू होमोजीनियस है, पर वो रिड्यूसेबल टू होमोजीनियस होते नहीं है। जैसे ये एग्जाम्पल है, देखने में वैसा ही लगता है। अब ध्यान से सुनना, मैं आपको क्या बता रहा हूँ। अगर इस तरह से लीनियर फॉर्म है और नीचे x का और ऊपर y का जो कोफिशिएंट है, अगर इनका सम यहाँ पर अपने पास ज़ीरो आ रहा है तो हमको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है, ये एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाएगी। आप क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो ये बन जाएगा three x d y plus two y d y plus seven d y, और इधर आ जाएगा एक्स डी एक्स माइनस में आ जाएगा थ्री वाई डी एक्स और प्लस में आ जाएगा यहाँ पे डी एक्स। अब अगर आप एक तरफ ट्रांसपोज कर दोगे तो three times x d y plus y d x, है ना, प्लस में आ जाएगा two y plus seven common ले लो डी वाई, और इक्वल टू में आप यहाँ पे लिख सकते हो x plus one d x. अब आप डायरेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हो, ये x square upon two plus x plus c लिख सकते हो, ये आ जाएगा y square plus seven y, और ये actually d of x y है, मतलब ये एक्स वाई का डिफरेंशिएशन है, तो इसकी वैल्यू एक्स वाई आ जाएगी। तो ये बहुत स्पेशल केस है, बट ये सिर्फ तभी लग पाएगा जब d y by d x इस फॉर्म में हो और नीचे एक्स और ऊपर वाई के कोफिशिएंट का सम जीरो हो। नेक्स्ट और सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्म जो ज़्यादातर पूछी जाती है वो है lineardifferentialequation. इसके अंदर d y by d x होता है, है ना, प्लस के अंदर यहाँ पर पी एक्स होता है, साथ में यहाँ पे वाई होता है और ये क्यू एक्स के बराबर है। यहाँ अपन बेटा पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं, जो अपन को याद रखना है, इसका ये फॉर्मूला होता है। तो फाइनली हमारे पास जो सोल्यूशन आता है इस इक्वेशन का वो आता है y into integrating factor equal to integration of q x into integrating factor. एक एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करता हूँ। एक चीज यहाँ पर नोट कर लेना, dy by D x का कोफिशिएंट प्लस वन होना चाहिए, अगर कुछ और है तो उसको डिवाइड कर दिया जाएगा। तो जैसे मान लो आपके पास इस सिचुएशन के अंदर ऐसे दे रखा है one plus x square d y by d x plus के अंदर है टू एक्स वाई और इक्वल टू मान लो यहाँ पर लेट से अपन ले लेते हैं एक्स।
तो अब इस सिचुएशन में अपन यहाँ क्या करेंगे, पहले वन प्लस एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर देंगे तो d y by d x plus के अंदर आ जाएगा यहाँ पे two x upon one plus x square y बराबर x upon one plus x square. अब इंटीग्रेट करने के लिए पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे तो ये e की पावर में इंटीग्रेशन ऐसा आ जाएगा। आप वन प्लस एक्स स्क्वायर को t लोगे तो टू एक्स डी एक्स जो है वो डी टी बन जाएगा। तो ये आ जाएगा e की पावर में ही L N mod one plus x square. Mod लगाना मत भूलना, कई बार गड़बड़ हो जाती है, है ना, मॉड जरूर लगाना। तो यहाँ पर क्योंकि one plus x square positive है तो मॉड का फर्क नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट मॉड हट जाएगा। और क्योंकि ये लॉग का बेस भी ई है, नीचे भी ई है, तो आपको पता है लॉग की प्रॉपर्टी, ये सॉल्व हो जाएगा। तो वन प्लस एक्स स्क्वायर आएगा। अब हम फॉर्मूला लगा लेंगे, y into one plus x square यहाँ लिखा जाएगा। राइट हैंड साइड में इंटीग्रेशन के अंदर जो फंक्शन है इसके साथ भी one plus x square multiply होगा, तो ये कट हो जाएगा और x का integration x square by two plus c है। प्लस सी यही लिख देना बेटा, अभी आप y निकालोगे, y एफ एक्स होता है तो उसके लिए वन प्लस एक्स स्क्वायर से डिवाइड करोगे, बाद में सी मत लिखना, पहले इंटीग्रेशन खत्म होते ही सबसे पहला काम यही करना है कि प्लस सी लिखो। तो यहाँ फंक्शन आ जाएगा आपके पास x square by two one plus x square plus c upon this. अब आपको जो भी इनिशियल डेटा दे रखा है अब उससे सी निकाल सकते हो। इसके अंदर भी कुछ अलग-अलग चीज़ें होती है, dy by D x की जगह कई बार d x by d y होता है, है ना, तो y इंडिपेंडेंट और x डिपेंडेंट वेरिएबल हो सकता है। तो वहाँ पर फिर इस, इस टाइप के सिनेरियो के अंदर अगर अपन यहाँ पर देखते हैं तो फिर आपको ये फंक्शन y में मिलेगा, x ऐसे रहेगा और ये इस तरह से आएगा। तो निकालेंगे वही इंटीग्रेटिंग फैक्टर ही, इंटीग्रेटिंग फैक्टर इस बार p ऑफ y का इंटीग्रेशन हो जाएगा और राइट हैंड साइड के अंदर भी क्यू वाई के साथ ये जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालोगे ये आएगा, है ना। और इसके कुछ और वेरिएशंस है जिसके अंदर सब्सटीट्यूशन यूज होता है। पहला क्लासिकल वेरिएशन जो सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा ये है बर्नौली इक्वेशन। नाम में कुछ नहीं रखा, तरीका ध्यान रखना। इसके अंदर बेटा dy by D x होता है, पी एक्स के साथ वाई होता है और ये होता है क्यू एक्स वाई की पावर एन, तो यहाँ ये वाई की पावर एन एक्स्ट्रा आता है। तो अपन इस टाइप के क्वेश्चंस में क्या करते हैं, y की पावर एन से पूरे को डिवाइड कर देते हैं, तो ये आ जाता है वन अपॉन वाई की power n d y by d x plus के अंदर आ जाएगा पी एक्स, वाई को वाई की पावर एन से डिवाइड करोगे तो ये इस प्रकार है ना, कुछ इस फॉर्म में आ जाएगा आपके पास ऐसा। अब आप इसको टी मान लोगे ना अगर, तो ये आपका डी टी बनने के लिए तैयार हो जाएगा। तो अगर अब आप यहाँ पर वन अपॉन वाई की पावर एन माइनस वन को टी मान लोगे तो यहाँ डिफरेंशिएट करोगे तो one minus n upon y की power n d y by d x, ये आपका actually d t by d x आ जाएगा। तो आप इस पर्टिकुलर फॉर्म को जो यहाँ दिख रही है इसको आप यहाँ पर इस सिनेरियो के अंदर क्या कर सकते हो, रिप्लेस कर सकते हो d t by d x के अंदर। हाँ, ये कोफिशिएंट एक्स्ट्रा आएगा, ये तो जो भी यहाँ पर होता है अपन उससे उसको एलिमिनेट कर देंगे मल्टीप्लाई करके। अब ये lineardifferentialequation बन गई t और x के अंदर, तो ये वन माइनस एन को मल्टीप्लाई कर दो यहाँ और फिर आगे सॉल्व कर सकते हो। तो ये वाली चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कई बार सब्सटीट्यूशंस हो सकते हैं, जैसे मान लो आपके पास है let's say cos y d y by d x और प्लस में आपके पास दे दिया, जैसे मान लो लेट्स से एक्स स्क्वायर और यहाँ ले लेते हैं अपन साइन वाई और इधर ले लेते हैं एक्स की पावर फोर। तो अब इसके केस के अंदर यहाँ पर आपको पहले साइन वाई को टी लेना पड़ेगा, तो ये पूरा बन जाएगा d t by d x और अब ये lineardifferentialequation हो गई, ठीक है। और भी कुछ चीज़ें होती है orthogonal trajectory and all, but वो मोर और लेस एडवांस में ज़रूरत पड़ेगी। मेंस में बेसिकली डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना, order, degree, differential equation solve करना और वर्ड प्रॉब्लम्स ही इंपॉर्टेंट है। वर्ड प्रॉब्लम इस तरह से होते हैं कि कोई बैक्टीरिया इस या रैट की पॉपुलेशन ऐसे बढ़ रही है, पानी किसी टैंक से निकल रहा है तो किस रेट से निकल रहा है, तो उसमें आपको डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी होती है। एक इनिशियल कंडीशन दे रखी होती है कि t बराबर ज़ीरो पर इतने रैट हैं, इतने बैक्टीरिया या टैंक में इतना पानी है, अब ट्वेंटी मिनट्स बाद कितना होगा बताओ। तो आप प्लस सी जो होता है वो निकाल सकते हो और एक बार जब फंक्शन आ गया तो उसमें फाइनल वैल्यू पुट करके रिजल्ट आ सकता है। तो वर्ड प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं, है ना। और कुछ ज्योमेट्री बेस्ड होते हैं। ज्योमेट्री बेस्ड के अंदर कैसे कि जैसे अक्सर टेंजेंट नॉर्मल की इक्वेशन होती है कि कोई कर्व का टेंजेंट या नॉर्मल बनाया तो टेंजेंट नॉर्मल की इक्वेशन आनी चाहिए। जैसे कोई भी कर्व का मान लो ये पॉइंट एक्स कॉमा वाई, तो d y by d x जो होता है ये टेंजेंट का स्लोप होता है और माइनस का d x by d y normal का स्लोप है। तो अगर आपको टेंजेंट की इक्वेशन लिखनी है तो आप लिखोगे d y by d x equal to capital Y minus y upon capital X minus small x, और नॉर्मल के लिए minus d x by d y बराबर capital Y minus small y upon capital X minus small x. अब इसमें क्या करते हैं कि भाई ये जो टेंजेंट है ये इंटरसेप्ट बना रहा है, तो अपन एक्स कोऑर्डिनेट वाई कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं। एक्स कोऑर्डिनेट के लिए क्या करेंगे, कैपिटल एक्स को जीरो कर देंगे, तो ये कोऑर्डिनेट अपने पास आ जाएगा वाई माइनस, तो नहीं पहले एक्स पे निकाल रहे हैं तो यहाँ पे कैपिटल वाई को जीरो करेंगे, कैपिटल वाई को जीरो करेंगे तो इसके केस के अंदर अपने पास एक्स कोऑर्डिनेट आ जाएगा, यहाँ पर सॉल्व करने पर x minus y d x by d y comma zero. और इसी तरह से अगर वाई एक्सिस है तो वहाँ एक्स को जीरो कर देंगे तो वो आ जाएगा y minus x d y by d x, है ना, जीरो कॉमा। अब इसमें क्वेश्चन बोल देते हैं अलग अलग कि भाई इसकी लेंथ इतनी है तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लो, या बोल देते हैं कि इसका मिड पॉइंट निकालोगे तो यही आएगा, तो मिड पॉइंट या सेक्शन फॉर्मूला बोल देते हैं one is to two, two is to three लगा के इसके बराबर कर देते हैं, तो डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाती है। टेंजेंट के साथ भी कर सकते हैं, नॉर्मल के साथ भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ये हमें डिफरेंशियल इक्वेशन के अंदर काम लेनी पड़ सकती है। अभी के लिए अपन कुछ क्वेश्चंस पर आ रहे हैं, तो अपन एंड तक आंसर नहीं निकालेंगे, वो आप ट्राई करोगे। अपन सिर्फ देखेंगे कि जो अपन ने अभी revision किया है क्या अपन उस फॉर्म में इसको लिख पा रहे हैं या नहीं लिख पा रहे हैं। तो क्वेश्चन पर आते हैं।
तो जैसे ये पहला क्वेश्चन है अपने पास इस केस में, तो x cube d y plus x y minus one d x ये ज़ीरो दे रखा है। तो पहले d y by d x ले लेते हैं, तो d y by d x ले लो और एक्स क्यूब से डिवाइड कर दो बेटा, है ना। तो ये आ जाएगा वाई अपॉन एक्स स्क्वायर और उधर भेज दोगे वन को तो वन बाई एक्स क्यूब। तो इसमें कुछ खास नहीं है मेरे पास आपको बताने के लिए, ये lineardifferentialequation है। तो पहले इंटीग्रेटिंग फैक्टर बनाएंगे तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन ले लेंगे, है ना। कैलकुलेशन आप दोबारा कर लेना, ये y से मल्टीप्लाई होगा और फिर राइट हैंड साइड के अंदर यही आ जाएगा one by x cube e की power minus one by x. आप इस सिचुएशन के अंदर वन बाई एक्स को टी ले सकते हो बेटा, तो वन बाई एक्स को टी लोगे तो minus one by x square d x d t आ जाएगा, है ना। तो इंटीग्रेशन वाला पार्ट आना चाहिए, अगर वो रिवाइज नहीं किया है तो revision series में मैंने इंडेफिनेट डेफिनेट दोनों सॉल्व किया, आप वो देख सकते हो, है ना। तो ये माइनस डी टी आ जाएगा, ई की पावर में माइनस टी है और एक वन बाई एक्स और बचेगा। तो इसके इंटीग्रेशन के लिए आप बाई पार्ट लगा सकते हो और जो प्लस सी आएगा उसको निकालने के लिए आप एक्स को हाफ रखोगे तो वाई थ्री माइनस सी आ जाएगा। तो ये lineardifferentialequation का सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट वाले पर आते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर टू के अंदर। तो मैं अराउंड टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन अभी आपके साथ यहाँ पर सॉल्व कर रहा हूँ। और भी क्वेश्चन है मैं टेलीग्राम वाले चैनल पर uh, इस फाइल को डाल दूंगा। अराउंड ट्वेंटी फाइव थर्टी क्वेश्चन है, आप प्रैक्टिस कर सकते हो डिफरेंशियल इक्वेशन की, क्योंकि अभी अपने पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। तो थोड़ा सा फोकस आप मॉक टेस्ट पे रखो, है ना। टेस्ट दो प्रीवियस ईयर के, चाहे मॉक टेस्ट, और साथ में थोड़ा थोड़ा revision जितना टाइम मिले उतना आप कर सकते हो, है ना। अब जैसे ये क्वेश्चन है जो सेकंड क्वेश्चन अगर अपन यहाँ पर देख रहे हैं, तो ये वाला क्वेश्चन होमोजिनस का है। तो अगर आप यहाँ d y by d x निकालोगे तो ये ऐसा आ जाएगा। तो अब इसमें कुछ खास कंसेप्ट नया नहीं है बेटा, है ना। तो डिफरेंशियल के बहुत ज़्यादा टफ नहीं आते। आप यहाँ y को we x रख दोगे तो इधर आ जाएगा v plus x d v by d x, है ना, और इधर बन जाएगा three v square minus one upon three v. अब आप v को पहले उधर भेज दोगे, एलसीएम लोगे, फिर वेरिएबल सेपरेशन लग जाएगा। X बराबर वन पे y वन दे रखा है, तो फिर आपसे फाइनली वैल्यू पूछिए कि अगर x को e रखते हैं, इसका मतलब x को e रखते हैं तो y ऑफ e मतलब y की क्या वैल्यू आती है, उसका स्क्वायर करके सिक्स से मल्टीप्लाई करना है। तो अगेन ये भी आप सॉल्व कर सकते हैं, ट्राई करके कमेंट्स में बताएंगे कि आप कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो, ठीक है। ओके, तो अपन अब नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पर आते हैं। तो नेक्स्ट वाले के अंदर अपने पास क्या है, ये फॉर्म दे रखी है। तो d y by d x दे रखा है y by x one plus x y square और साथ में वन प्लस एल एन एक्स है। तो देखते हैं इसमें अपन क्या कर सकते हैं, कभी-कभी आपको सोचना भी पड़ सकता है। तो मैं ब्रैकेट ओपन करता हूँ पहले, तो dy by D x आ जाएगा y by x plus y cube one plus l n x. तो मैं y by x को एक तरफ ले जाता हूँ। तो अगर आपने अभी revision लेक्चर ध्यान से सुना है मेरा तो आपको पता चल जाएगा कि ये कौन सी फॉर्म आ गई बेटा, बर्नौली फॉर्म है। तो y क्यूब से डिवाइड कर दो, लीनियर है नहीं पर लीनियर के फॉर्म के अंदर अपन क्या कर सकते हैं, इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। अपन अभी क्या करेंगे, minus one by y square दिख रहा है ना, इसको टी ले लेंगे। तो आप minus one by y square को इस सिनेरियो के अंदर टी ले सकते हो। तो अगर आप minus one by y square को टी ले लोगे तो two upon y cube d y by d x, ये पूरा d t by d x बन जाएगा। तो ये हो जाएगा half of d t by d x plus में टी बाई एक्स बराबर one plus l n x. अब टू से पहले सबको मल्टीप्लाई कर दो। अब ये सिंपल लीनियर इक्वेशन हो गई है, डिफरेंशियल इक्वेशन जो आपको खुद से सॉल्व करनी है, ठीक है। फोर्थ भी lineardifferentialequation है तो आ, इस पे नहीं आते हैं, देख लेते हैं कोई और अच्छी वैरायटी अपन को मिल सके तो वो अपन सॉल्व करते हैं, है ना। तो फिफ्थ के अंदर आ, भी आई थिंक अपन कर सकते हैं। तो अगर dy by D x निकालेंगे तो dy by D x अगर आप यहाँ लोगे तो आपके पास आ जाएगा वाई एक्स प्लस वन और अपॉन में एक्स स्क्वायर आ रहा है, कुछ इस तरह से बन रहा है अपने पास इस सिनेरियो के अंदर। तो इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं अपन यहाँ पर, ये डायरेक्ट वेरिएबल सेपरेशन ही है। तो x वाले टर्म्स एक तरफ, तो वेरिएबल सेपरेशन के भी आते हैं, इंटीग्रेशन ढंग से करना है ना, वाई वन ई दे रखा है और लिमिट पूछी है। तो कई बार क्या करते हैं, डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करवा के जो फंक्शन आता है उस पर लिमिट की वैल्यू पूछ लेते हैं या एरिया अंडर द कर्व पूछ लेते हैं, ठीक है। तो फिफ्थ क्वेश्चन वेरिएबल सेपरेशन का है, तो वेरिएबल सेपरेशन लीनियर होमोजेनस ये आपने देखा कैसे आते हैं, है ना। ये भी आपका lineardifferentialequation ही है। आप x एल एन एक्स से पहले डिवाइड कर देंगे बेटा तो ये आ जाएगा y। तो अगेन इंटीग्रेशन आपको अच्छे से आना चाहिए, ये तो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो आप यहाँ पर इंटीग्रेटिंग फैक्टर के अंदर one upon x l n x integrate करोगे तो एल एन एक्स को टी लोगे तो ये डी टी हो जाएगा, तो ये ई की power l n of mod l n x बन जाएगा। मॉड लगाना मत भूलना, बेस सेम है तो ये चला जाएगा, mod l n x integrating factor आएगा, पर एक्स वन से बड़ा है तो वो एल एन एक्स बन जाएगा। अगर एक्स जीरो से वन के बीच में होता तो फिर माइनस एल एन एक्स बनता। तो आपको इस चीज़ के अंदर फंसाया जा सकता है, इस चीज़ के अंदर आपको कंफ्यूज किया जा सकता है, तो थोड़ा केयरफुल रहना। अब जैसे ये क्वेश्चन डायरेक्ट लीनियर का ही है, पर ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, तो ये एक्चुअली इंटीग्रेशन की इसके अंदर अच्छी खासी डिमांड पड़ जाती है। तो अगर हमारा इंटीग्रेशन अच्छा नहीं है तो हमको इसके अंदर दिक्कत आ सकती है, आएगी मैं ये नहीं कह रहा हूँ, पर दिक्कत आ सकती है, ठीक है। तो अब आप इसके अंदर यहाँ पर भी अब इसको सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हो। करना बस आपको ये इसके अंदर इंटीग्रेशन वाला ही पार्ट है, वो अगर सही से कर दिया तो आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर भी आ जाएगा। जैसे हिंट आपके लिए ये है कि आप एक्स क्यूब को टी रख के फिर सोच सकते हो, ठीक है। तो three x square d x d t बन जाएगा, तो यहाँ पे t d t tan inverse t और नीचे वन प्लस टी स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू आ जाएगा। इसको आप बाय पार्ट भी अप्रोच कर सकते हो। तो अगेन क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है। जैसे आप एट्थ भी देखोगे तो एट्थ के अंदर भी न्यूमरेटर में डिग्री टू, डिनोमिनेटर में भी डिग्री टू, तो आप सिंपली यहाँ पर इस सिचुएशन में y को क्या ले सकते हो, vx ले सकते हो। तो इसके अंदर कोई बहुत डिफिकल्ट नहीं है, बट लीनियर जो मतलब डिफरेंशियल इक्वेशन है, होमोजेनस हो गई, लीनियर हो गई, ये थोड़ी टाइम कंज्यूमिंग है। तो टाइम का ध्यान रखते हुए इनको आप एग्जाम में अप्रोच करेंगे तो अपने लिए बेटर रहेगा। बट अगेन हमेशा क्वेश्चंस आते हैं और स्कोरिंग है, ठीक है। तो नेक्स्ट वाले पर आते हैं। अब जैसे अगर आप इस पे आ जाओ क्वेश्चन नंबर नाइन पे, तो आ, ये क्वेश्चन देखने में समझ नहीं आता है कि क्या करें, बट अगर आप इसको कॉमन लोगे तो चीज़ें अच्छी और इंटरेस्टिंग हो सकती है इसके केस के अंदर। तो अपने पास कुछ ये फॉर्म दे रखी है, है ना, और ये भी आई थिंक होमोजीनस से भी हो सकता है। जैसे अगर आप यहाँ d y by d x लोगे, कॉमन भी ले सकते हैं, d y by d x भी ले सकते हैं, तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब अपन ने जो एग्जाम्पल देखे ना बेटा, वो डिग्री टू के थे, यहाँ पर अभी आपके पास जो एग्जाम्पल आ रहा है ये डिग्री थ्री का आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है ना, रखना अभी भी आपको क्या है, y बराबर वी एक्स ही रखना है, है ना। तो अच्छा एक चीज़ और स्किप हो गई बताना, एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन, वो भी थोड़ा सा ध्यान रखना। जैसे कुछ चीज़ें जो देखते ही पता चल जाती है कि यार जैसे x d y plus y d x है, तो ये देखते ही पता चल जाएगा कहीं पे कि यार ये एक्स वाई का डिफरेंशिएशन है, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा, एक्स वाई। इसी तरह और भी चीज़ें हैं कि जैसे मान लो x d y minus y d x है, अब इसके नीचे अगर मान लो आपके पास एक्स स्क्वायर है, तो ये एक्चुअली किसका डिफरेंशिएशन है, ये वाई बाई एक्स का है, तो इसका इंटीग्रेशन करोगे तो वाई बाई एक्स आ जाएगा। इसकी जगह मान लो अगर आपके पास ऐसा हो y d x minus x d y upon y square, तो ये actually d of x by y है। तो इसी तरह और भी चीज़ें होती है जो अपन ध्यान रख सकते हैं ना, जैसे टेन इनवर्स के अंदर एक्स वाई हो जाता है कई बार, लॉग के अंदर x plus y, y plus x, x square plus y square, तो ये कई बार इस फॉर्म के अंदर पड़े होते हैं और अगर हम उनको सही से ऑब्जर्व करें तो हमें बिना कोई स्पेशल फॉर्म लगाए डायरेक्टली ये एग्जैक्ट डिफरेंशियल बन जाते हैं। तो ये भी कंसेप्ट याद रख लेना, कभी किसी क्वेश्चंस के अंदर काम आ सकता है। तो हम टेंथ क्वेश्चन पर आते हैं। ये लीनियर ही है तो मैं अभी इसके डिस्कशन में नहीं जा रहा हूँ, है ना। पीडीएफ मैं ग्रुप पे डाल दूंगा, अगर मैं बाई चांस भूल जाता हूँ तो मुझे कमेंट्स में याद दिला दिया करो, मैं हाथों हाथ टेलीग्राम वाले चैनल पर डाल दूंगा। अच्छा ये ज्योमेट्री वाला है जो आप ट्वेल्थ क्वेश्चन देख रहे हो ना, स्लोप ऑफ अ टेंजेंट दे रखा है। तो स्लोप ऑफ अ टेंजेंट अपन ने अभी बात करी थी बेटा, dy by D x होता है, इसको क्या लिखोगे, टू ई की power two x minus this. तो अब ये क्वेश्चन जो है, अब ये एक इंटीग्रेशन का क्वेश्चन बन गया। इसमें x को उस तरफ भेजेंगे dx और फिर क्या करेंगे, dx उधर चला जाएगा, अब दोनों साइड इंटीग्रेट करेंगे। तो अब इंटीग्रेट कैसे करना है सर, ये वाला तो हमें आता ही नहीं है, तो आपको डेफिनेट की प्रैक्टिस होनी चाहिए, है ना। ये अगेन वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। तो आप यहाँ पर ई की पावर x को चाहो तो t लेकर सब्सटीट्यूशन कर सकते हो, फिर पार्शियल फ्रैक्शन से तोड़ सकते हो। तो आप ट्राई करना, है ना, सोल्यूशन देख के कुछ नया नहीं सीखोगे। अच्छा, ये क्वेश्चन अगेन वेरी इंटरेस्टिंग है, ये देखने पे नहीं समझ आता किसका है, होमोजीनियस भी नहीं है, लीनियर भी डायरेक्ट नहीं है, ये सब्सटीट्यूशन विथ लीनियर है। पहले अपन वाई स्क्वायर को इसमें t रखते हैं, तो ये x minus t d x आता है। बाहर ये जो y dy है ना बेटा, टू वाई डी वाई यहाँ डी टी है, तो y dy जो है ये डी टी बाई टू बन जाता है और अंदर five x plus y square को फाइव एक्स प्लस टी लिखते हैं। अब अगर आप यहाँ पर d t by d x निकालोगे तो इसकी value five x plus t upon two t minus x, अब ये लीनियर हो जाएगा। तो जैसे y को we x रखते हैं या t को we x रख सकते हैं, तो सब्सटीट्यूशन के बाद लीनियर बनाई जा सकती है। अब जैसे ये फोर्टीन्थ है, ये भी वही स्लोप वाला है, dy by D x जो स्लोप है ये बोल रहे हैं इसके प्रोपोर्शनल है, प्रोपोर्शनल है तो इसको k minus y by x लिख के इंटीग्रेट कर सकते हो वेरिएबल सेपरेशन से। तो दो वे, दो, दो वेरिएबल्स होंगे, एक होगा k और एक प्लस का c आएगा, और दो पॉइंट्स दे रखे हैं वन कॉमा टू और एट कॉमा वन पुट करके आप मिसिंग वैल्यूज इसके अंदर फाइंड कर सकते हो। फिफ्टींथ भी आप देखोगे तो होमोजीनस का ही है, डिग्री थ्री है, आप यहाँ पर सिंपली y को इस सिनेरियो में vx रख सकते हो। तो टोटल यहाँ पर अपने पास I think twenty eight question है, और कोई इंटरेस्टिंग दिखता है तो अपन एक बार वापस बात करते हैं। जैसे ट्वेंटी एट्थ भी लीनियर है, है ना, ट्वेंटी सेवेंथ के अंदर भी यहाँ पर अब आप देखोगे इस सिनेरियो के अंदर, तो अब ये जैसे रिड्यूसेबल टू होमोजीनस हो सकता है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, x को कैपिटल X प्लस h और y को क्या लिख सकते हो आप, कैपिटल Y प्लस k लिख सकते हो इस तरह से। तो आप यहाँ सॉल्व करोगे ना तो इस सिचुएशन के अंदर यहाँ पर x आ जाएगा capital X plus one, y भी ऐसा आ जाएगा। मैंने पहले कर रखा है इसलिए मुझे याद है, आपको यहाँ रखना पड़ेगा। तो ये dy by D x बन जाएगा capital X plus Y upon capital X minus Y. अब आप इसको इंटीग्रेट कर सकते हो, है ना। तो ये वापस वही है, रिड्यूसेबल टू होमोजीनियस है, तो अपन ने जितनी भी चीज़ें पढ़ी ना सब दिखेंगी। जैसे आपका ये 25 क्वेश्चन है, तो फैमिली ऑफ सर्कल जो इन दोनों पॉइंट से पास हो रहा है, तो अलग-अलग तरीके हो सकते हैं बेटा अप्रोच करने के। मैं सर्कल्स की फैमिली यूज़ करता हूँ, तो सर्कल्स का भी revision देखेंगे तो दो पॉइंट से अगर कोई सर्कल जा रहा है तो ये एक्चुअली वाई एक्सिस है, तो एस प्लस लैम्डा एल वाली फॉर्म यूज कर सकते हैं। आपने मे भी हो सकता है कुछ दूसरा देखा हो, तो मैं अभी के लिए डायरेक्ट इक्वेशन लिख रहा हूँ। ये कैसे आती है अपन एक अलग लेक्चर के अंदर देखेंगे। तो यहाँ ये बस एक ही वेरिएबल है, तो अपन क्या कर सकते हैं इस तरह के क्वेश्चन को, अच्छा वाई एक्सिस थी तो एक्स आ जाएगा यहाँ। तो इस तरह की इक्वेशन में आप क्या कर सकते हो, आ, या तो डिफरेंशिएट कर लो, लैम्डा जो आता है वो पुट कर दो, या फिर लैम्डा की आप पहले वैल्यू ही निकाल लो और अब आप दोनों तरफ डिफरेंशिएट कर दो तो लैम्डा एलिमिनेट हो जाएगा और डायरेक्ट वैल्यू आ जाएगी, है ना। ट्वेंटी सिक्स के अंदर भी लीनियर ही है और फिर लिमिट निकालनी है। तो डिफरेंशियल स्कोरिंग इसलिए क्योंकि फैमिलियरिटी है बेटा, बहुत वैरायटी नहीं है। परेशान इंटीग्रेशन में, मॉड में, इनमें आपको थोड़ा सा कर सकते हैं। जैसे ये इंटीग्रेशन है, आप पहले डिवाइड करोगे साइन स्क्वायर टू एक्स से, फिर आपको सोचना पड़ेगा कि इंटीग्रेशन करना कैसे है, है ना। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। जैसे ये है, तो यहाँ पर आप देखोगे d y by d x है, तो अब ये ऊपर ऐसे रूट वाली फॉर्म है, पर लीनियर ही है। आप वाई को वी एक्स रखोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो इस चीज़ में ज़्यादा परेशान नहीं कर सकते। तो मोर और लेस चीज़ यही रहती है। कई बार इस तरह से एरिया की चीज़ें इसके अंदर इन्वॉल्व कर देते हैं कि इन्होंने क्या बोला है, कर्व थ्री कॉमा थ्री से पास हो रहा है और area of the region above x axis between abscissa three and x. तो एरिया अंडर द कर्व में इसको क्या लिखेंगे, इंटीग्रेशन एफ एक्स थ्री से लेकर एक्स, है ना। और ये किसके बराबर दे दिया इन्होंने, लेट द कर्व दे रखा है बी दिस, तो ये इसके बराबर दे दिया। अब यहाँ पर डिफरेंशियल बनाकर हमें एफ एक्स निकालना है, तो हम यहाँ पर if this curve passes through this find the equation. तो अब अपन को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, दोनों साइड पहले लेबनिट्ज रूल से डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। तो इसका डिफरेंशिएशन तो एफ एक्स ही आएगा जो एक्चुअली वाई होता है। राइट हैंड साइड के अंदर अब आपको यहाँ पर चेन रूल से डिफरेंशिएट करके इक्वेशन, तो कई बार एरिया वाली फॉर्म से इक्वेशन होती है, आप डिफरेंशिएट करके, कई सारी फंक्शनल इक्वेशंस में ये होता है, आप डिफरेंशिएट करके डिफरेंशियल इक्वेशन बनाते हो, फिर वापस इंटीग्रेट करके फंक्शन निकालते हो, है ना। तो ये चीज़ भी यहाँ पर होती है। सब्स्टिट्यूशन भी कर सकते हैं यहाँ पर y बाई एक्स को वी लेके। तो ये सारे क्वेश्चंस हैं और तरीके मैंने आपको सारे बता दिए हैं, आप ट्राई करें और कमेंट्स में आपके फीडबैक शेयर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं और अगर हो सके तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें। जल्दी मिलेंगे बेटा। तो अभी अपनी दो सीरीज़ चल रही है, एक ऑसम revision series चल रही है ऑसम मार्क्स के लिए जो हमारे jee mains April अटेम्प्ट के लिए, और एक क्वेश्चन ऑफ द डे की लेजेंडरी सीरीज चल रही है जेई एडवांस की प्रिपरेशन के लिए थर्ड जून तक, जहां अपन एवरी डे एक नया क्वेश्चन देख रहे हैं, मतलब नया तो नहीं, कहीं ना कहीं से देख ही रहे हैं, बट कंसेप्चुअली नया क्वेश्चन देख रहे हैं। तो प्लीज़ चैनल फॉलो करें और रेगुलरली अपडेटेड रहें, इससे अपन कुछ अच्छा सीखेंगे, और सब्सक्राइब कर दें। तो thank you everyone for watching.